अभी अभी की नई ताज़ा खबर chandrayaan 3 को लेकर इस समय की सबसे बड़ी खुशखबरी हमारे सामने आ चुकी है। जिसका अनुमान लगाया जा रहा था, वह खुशखबरी इस वक्त हमारे Isro के वैज्ञानिकों ने दे दिया है। जी हाँ दोस्तों, chandrayaan 3 को लेकर इस समय की सबसे अहम अपडेट हमारे सामने आ चुकी है। जिस अपडेट को लेकर पूरी दुनिया के अंतरिक्ष वैज्ञानिकों की टीम लगातार पांच दिनों से लगी हुई थी, वह अपडेट इस समय आ चुकी है। Isro ने जानकारी देते हुए और खुशी जाहिर करते हुए सबको बताया है कि हमने एक ऐतिहासिक कार्य को लेकर फिर से जानकारी दे दी है और चांद पर हमने एक बार फिर से पूरी दुनिया में इतिहास रच दिया है। जी हाँ साथियों, इस चीज को लेकर अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा के वैज्ञानिकों ने भी भारत के इस काम को लेकर सराहना की है। तो चलिए दोस्तों, Isro चीफ ने क्या कहा है, लेकिन उससे पहले आपसे एक अनुरोध है, Isro के इस सराहनीय कार्य के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय शुरू जरूर लिखें। मूल मिशन chandrayaan 3 के इतिहास रचने पर Isro के चीफ एस सोमनाथ ने बड़ा बयान देते हुए कहा, हमने अंतरिक्ष क्षेत्र में चीन की वृद्धि देखी है, यह वाकई जबरदस्त है। मुझे लगता है कि आप प्रौद्योगिकी क्षमता के संदर्भ में नई प्रणाली के निर्माण और आवश्यक इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत अधिक जोर दे रहे हैं और नए मिशन शुरू कर रहे हैं। मुझे लगता है कि यह आपको बहुत दूरदर्शी दिशा दिखाएगा। आप जो काम कर रहे हैं उसकी मैं बहुत सराहना करता हूँ। यह अंतरिक्ष क्षेत्र के लिए आपके द्वारा बनाए गए दीर्घकालिक दृष्टिकोण के साथ भी मेल खाता है। साथ में मैं देख रहा हूं कि अंतरिक्ष क्षेत्र के लिए कई इंडस्ट्रीज भी आगे आ रही हैं। Isro के chandrayaan 3 मिशन ने दुनिया भर को हैरान कर दिया है। कई देशों को लग रहा था कि भारत शायद ही chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग करवा सके, लेकिन उन सबको गलत साबित करते हुए भारत ने न सिर्फ सक्सेसफुल लैंडिंग करवाई, बल्कि कई दिनों तक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव से कई अहम जानकारी इकट्ठा करके दुनिया भर को मुहैया भी करवाई। भारत के इतिहास रचने से पाकिस्तान, चीन जैसे देश जल भुनकर राख हो गए। चीनी वैज्ञानिकों ने तो यहां तक कह दिया कि भारत का chandrayaan 3 मिशन चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतरा ही नहीं। इसके बाद भी भारत ने चीनी अंतरिक्ष मिशनों की तारीफ की है। Isro के चीफ एस सोमनाथ ने चीनी मीडिया को इंटरव्यू दिया और chandrayaan समेत स्पेस मिशन पर बात की। चंद्रमा की सतह पर किस काम को करने के लिए हमने चंद्रमा की सतह पर एक बार फिर से vikram lander और pragyan rover को काम करने के लिए तैयार कर दिया है। इसके बारे में हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, साथ ही वह वीडियो भी दिखाएंगे जो Isro के वैज्ञानिकों की तरफ से जारी किया गया है। हम आशा करते हैं कि आप सभी हमारे इस जानकारी को पूरा जरूर सुनेंगे। लेकिन Isro द्वारा chandrayaan 3 का भेजा गया यह मिशन एक के बाद एक सफलता के कीर्तिमान स्थापित कर रहा है।
कहीं ना कहीं यह उपलब्धि पूरे देश की उपलब्धि है। दोस्तों, भारत का chandrayaan 3 चांद के सतह पर एक लंबे अरसे से काम करने की कोशिश में लगा था। Isro ने लगभग 10 दिनों से ज्यादा का समय बिताने के बाद, एक लंबे समय के बाद लैंडर और रोवर को चांद के सतह पर दोबारा जगाया है और इसके साथ ही लैंडर और रोवर के वीडियो फुटेज भी सामने आ चुके हैं। लेकिन अब सवाल दुनिया भर के सामने यही था कि क्या चांद की सतह पर 14 दिनों की रात कैसे Isro बिताने वाला है, और इस बात को Isro ने अब स्पष्ट कर दिया है और कहा है कि चांद की सतह पर अगले 14 दिनों की जो रात होने वाली है उसमें हम रोवर और लैंडर दोनों को स्लीप मोड में नहीं डाल रहे हैं, यानी कि रात होने के दरमियान भी लैंडर और रोवर चांद के सतह पर वैसे ही काम करेंगे जैसे कि वह दिन की परिस्थितियों में करते आए हैं। अब सवाल यह है कि जब चांद की सतह पर रात हो जाएगी और उसके पैनल यानी कि इसमें लगे जो सौर पैनल है वह काम नहीं करेंगे और इसके बैटरी की ऊर्जा भी कम हो जाएगी, ऐसे में चांद की सतह पर क्या रोवर को चलाना सुरक्षित रहेगा और रोवर कितने दिन तक चांद की सतह पर एक्टिव रह पाएगा? यह अहम सवाल भी है और यह Isro के लिए भी एक बड़ी चुनौती थी। अगर Isro ने यह तरीका नहीं खोजा होता तो। लेकिन अब Isro ने जो तरीका बताया है उसको सुनने के बाद आप भी दंग रह जाएंगे। दोस्तों, चांद के सतह पर Isro ने कहा है कि हम लैंडर और रोवर को दोनों तरफ से एक्टिव रखने वाले हैं और इसके लिए हमने पूरी प्लानिंग भी तैयार कर ली है। Isro ने कहा है कि अब हम रोवर और लैंडर को स्लीप मोड में ना डालकर उसकी जो बैटरी फुल चार्ज हो चुकी है उसका प्रयोग करेंगे और यह बैटरी लगभग 8 दिनों तक चांद के सतह पर लैंडर और रोवर को चलाने के लिए काफ़ी कामयाब हिस्सा है। और इसके साथ ही Isro ने कहा है कि हमें अगली कामयाबी और बाकी के जो दिन होंगे वह हम चांद के सतह पर लैंडर और रोवर को चलाएंगे इसमें मौजूद फ्यूल के माध्यम से। तो दोस्तों, अगर आपको याद हो तो हम आपको बता दें कि Isro ने चांद के सतह पर लैंडर और रोवर को सफलतापूर्वक उतारा था, यानी कि जिस दिन सिर्फ लैंडिंग हुई थी उस दिन की बात अगर हम याद करें तो Isro ने कहा था कि हमारा जितना निर्धारित फ्यूल था हम उससे कम फ्यूल में चांद की सतह पर उतरने में कामयाब हो गए और Isro वही फ्यूल इस्तेमाल करने वाला है। Isro ने कहा है कि अगले 14 दिनों तक वैसे भी परिस्थितियां अनुकूल नहीं हैं, क्योंकि पिछली बार हमने देख लिया है चांद के सतह पर एक लंबा समय लगा हमें लैंडर और रोवर को दोबारा एक्टिव करने में, और अगर हम इसे एक बार फिर स्लीप मोड में डाल देते तो क्या पता ये दोबारा से नहीं जग पाए, इसलिए हमने इसे दोबारा से स्लीप मोड में डालने की गलती नहीं किया। इसे हम केवल इसकी बैटरी और बचे हुए फ्यूल से ही चलाएंगे चांद की सतह पर। और दोस्तों, यह चांद की सतह पर दोबारा भी चल सकता है।
इसका कोई पता नहीं। आठ दिन तक इसकी बैटरी चार्ज रहेगी और बैटरी के डाउन होते ही यह फ्यूल से चले या ना चले। वैज्ञानिकों के लिए सबसे बड़ी परेशानी यही है कि इसकी बैटरी डाउन होने के बाद चार्ज कहाँ से होगी और फिर यह फ्यूल से नहीं चला तो क्या होगा। वही दोस्तों, Isro के वैज्ञानिकों ने चीन के मिशन के बारे में काफी कुछ बताया। चीन और पाकिस्तान अपना मिशन भेजने वाले हैं चंद्रमा की भयानक दुनिया में। जी हाँ दोस्तों, क्या चीन भी सफल हो पाएगा भारत की कॉपी करते हुए चांद पर लैंडिंग करने के लिए? दोस्तों, चीन और पाकिस्तान भारत के chandrayaan 3 के सफल लैंडिंग के बाद उनके दिल में खलबली मच गई है और वह भी अपना मून मिशन भेजने वाले हैं। वह अपने मून मिशन पर लग गए हैं और जल्दी ही उनका मून मिशन लॉन्च होने वाला है। और दोस्तों, जो rover ने वीडियो फुटेज भेजी है वह कुछ इस प्रकार है, वह भी हम आपको दिखा रहे हैं, तो आप उनको भी सबसे पहले देख लीजिए। जैसा कि दोस्तों आपने इन फुटेज और वीडियो को देखा किस प्रकार से rover चल रहा है और यहाँ पर जो छोटी सी rover की आकृति दिख रही है वह अमेरिका के सैटेलाइट ने यहाँ पर कैप्चर किया है। तो दोस्तों, आप कमेंट में बताएं कि Isro chandrayaan 3 को फ्यूल और बैटरी से चला पाएगा या नहीं। कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इससे जुड़ी पल पल की जानकारी आपको मिलती रहे। और दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके।